नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, एक जमाना था जब घड़ी किसी के पास नहीं थी, लेकिन वक्त सभी के पास था। एक आज का जमाना है दोस्तों, वक्त किसी के पास नहीं है और घड़ी सभी के पास है दोस्तों। तो ये वक्त का खेल है, बदलता ही रहता है। तो दोस्तों, आज के इस बिजी ईरा में, यानी कि बिजी युग में किसी के पास टाइम नहीं है। दोस्तों, जब हमें कहीं शादी में, कहीं पार्टी में, बर्थडे पार्टी में, रिटायरमेंट पार्टी में, किसी भी तरह की पार्टी में जाना होता है, जब हम तैयार हो लेते हैं तो तैयार होने के बाद हमें याद आता है कि हमें गिफ्ट तो तैयार किया ही नहीं, या फिर हमने गिफ्ट तो लिया ही नहीं। तब हमें आ, हम अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाते हैं कि हमें गिफ्ट क्या होना चाहिए, क्या लूँ क्या लूँ। फिर आखिरकार थक हार के हमारे पास इतनी ज़्यादा एक्सेस नहीं होती, इतना टाइम नहीं होता कि हम मार्केट में जाएं और गिफ्ट खरीदें। उसमें हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में या तो कोई सीनरी पैक करवाते हैं या कोई क्रॉकरी पैक करवाते हैं, फिर लास्ट में कोई गॉड की फ़ोटो लेते हैं और उसको पैक करवा लेते हैं। लेकिन मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, ये एक मॉडर्न ईरा है, आज का आधुनिक युग, इसके अंदर हर एक चीज़ के अंदर कंपटीशन देखने को मिलता है। यदि आप सोचते हैं मैंने कुछ भी दे दिया और वो दैट इज़ अ गिफ्ट, वो एक आपका गिफ्ट नहीं है। गिफ्ट कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों, गिफ्ट एक नायाब तोहफा होता है जो आप किसी को गिफ्ट करते हैं, किसी को आप देते हो तो वो एक मेमोरेबल होना चाहिए। ये नहीं कि आपने सिर्फ अपनी अपना टाइम पास किया या फिर अपना सिर्फ बेइज्जती या अपनी इज्जत बचाने के लिए हम किसी को कुछ देते हैं कि कोई ये ना सोचे कि हमने गिफ्ट नहीं दिया। तो इस तरह का नहीं होना चाहिए। एक गिफ्ट आपका एक लाजवाब होना चाहिए। तो ऐसे ही मैं सिक्स आइडियाज लेकर के आया हूं कि आपको ऐसे गिफ्ट क्या होने चाहिए, ऐसे टॉप सिक्स गिफ्ट क्या होने चाहिए जो आप किसी को देते हो तो वो आपकी लाइफ में मेमोरेबल भी रहेंगे और आप जिसको दोगे उसके लिए बेनिफिशियल भी रहेंगे और मेमोरेबल भी रहेंगे। So yes guys, you are watching The Rural Fight with Som Dahiya. So मैं हूं आपका अपना सोम दहिया और आप देख रहे हैं the rural fight. सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टॉप सिक्स गिफ्ट की, जो कि आपके कलेक्शन में होने ही चाहिए। तो दोस्तों, सिक्स नंबर पे मैंने रखा है, प्रिंटिंग के ज़माने में मैंने प्रिंटेड गिफ्ट को रखा है। फिर आज का ईरा देखें तो थोड़ा सा डिजिटलाइजेशन की तरफ गया हुआ है, तो उसके अंदर कुछ प्रिंटिंग मटेरियल आप किसी को देते हो। प्रिंटिंग मटेरियल में जैसे आप किसी को कोई कॉफ़ी मग या कोई टी शर्ट प्रिंट करवा के देते हो, और उस प्रिंटिंग में ये नहीं कि आप कहीं से कुछ उठाओ, उसके अंदर आपके फेवरेट वर्ड्स या फिर आपकी फोटो आप उसको देते हो, आपकी और उसके साथ। बेहतर ये रहेगा आपकी फोटो अपने किसी दोस्त जिसको आप गिफ्ट कर रहे हो उसके साथ हो तो वो उसको ज़्यादा मेमोरेबल भी रखेगा और उसको अच्छे से केयर करके भी रखेगा। और यदि आप किसी को अपनी फ़ोटो किसी को गिफ्ट करते हो तो ये पॉसिबल नहीं है कि वो आपकी फ़ोटो को रखे या ना रखे। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि फ़ोटो दोनों के साथ हो और उसके ऊपर कुछ लिख सकते हैं तो उसको क्रिएटिव हैंडराइटिंग में या क्रिएटिव स्टाइल में आप कुछ उसके ऊपर कुछ लिखिए, that would be very memorable for him और हर।
तो चलिए दूसरे नंबर पे बात कर लेते हैं। तो दूसरे नंबर पर मैंने रखा है दोस्तों प्रिंटेड फोटो। प्रिंटेड फोटो पीछे वाले में और इसमें क्या फर्क है? पीछे वाला था प्रिंटेड टी शर्ट और प्रिंटेड मग। अब मैं बता रहा हूं दोस्तों, मैंने एक, एक सोशल मीडिया पे एक देखा था, किसी ने अपनी राइटिंग में अपनी, अपनी, अपनी द्वारा बनाई गई पोइम लिखी हुई थी, उसमें उसके दोनों के फोटो थे, एक कोने में उसका फोटो और एक कोने में उसका फोटो, और उसके ऊपर कुछ अच्छी सी लाइन, अच्छी सी पोइट्री उसने लिख के उसको गिफ्ट की थी। और उसके बाद मैंने देखा तो उसके ऑफिस में वो पोइट्री और वो फोटो लगा हुआ था, तो वो हमेशा उसके लिए क्या रहेगा, मेमोरेबल रहेगा। तो मैं इसको देता हूँ फाइव रेटिंग और ये पांचवें नंबर पे रहेगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों फोर्थ नंबर की। तो फोर्थ नंबर पे मैंने रखा है फिटनेस किट। तो दोस्तों आज के ज़माने में देखें तो सभी कहीं ना कहीं फिट नहीं है, कोई फिटनेस के पीछे भाग रहा है, किसी का डाइजेशन सही नहीं है, किसी को किसी को एक्स्ट्रा फैट आ गई है, या फिर सब फिट भी हैं तो उसके लिए फिटनेस किट सभी के लिए होनी चाहिए। तो यदि आप किसी को फिटनेस किट देते हैं तो वो that would be very memorable और यूजफुल भी रहेगी और बेनिफिशियल भी रहेगी और लॉन्ग टाइम तक वो आपको याद रखेगा। क्योंकि यदि आप, यदि कोई बंदा अपने फिटनेस में सुधार कर ले और आपकी किट से दी, आप जो किट उसको देंगे उसको यूज करेगा तो डेफिनेटली उसकी फिटनेस में सुधार होगा, तो वो आपको बहुत अच्छा गिफ्ट मानेगा और आपकी, आपके गिफ्ट को बहुत अच्छा गिफ्ट मानेगा और बहुत मेमोरेबल भी रहेगा और बेनिफिशियल भी रहेगा। तो फिटनेस किट के अंदर आप पूरी फिटनेस किट दे सकते हैं, आ, उसके अंदर रोप भी हो सकती है, फिटनेस मैट लाइक वो योगा मैट हो सकता है और स्कीपिंग, स्कीपिंग हो सकती है और भी हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं फिटनेस किट के अंदर। और यदि इसके साथ साथ यदि आपका बजट अच्छा है और अच्छे बजट से आप किसी को कुछ देना चाहते हो तो इसके लिए साइकिल यानी कि बाइस्किल एक बहुत ही अच्छा गिफ्ट रहेगा। ये इसको मैं फोर्थ नंबर की रेटिंग देता हूं। तो अभी बात करते हैं थर्ड की। थर्ड पे हमें क्या होना चाहिए दोस्तों? थर्ड पे मैं सजेस्ट करूंगा कि कोई भी हेल्पफुल बुक या नोवेल देनी चाहिए। दोस्तों आप किसी को गिफ्ट करते हो, किसी को कोई फोटो, जैसे किसी गॉड की फोटो गिफ्ट करते हो, कोई सीनरी गिफ्ट, गिफ्ट करते हो, हो सकता है कि वो उसको पसंद ना हो या उस गॉड में वो बिलीफ नहीं करता हो। सभी अपने अपने धर्मों में, आ, सभी का अलग अलग धर्म है, सभी अलग अलग देवता में विश्वास रखते हैं, तो हो सकता है कि वो इसमें विश्वास ना रखता हो। लेकिन मैं मानता हूं कि कोई भी अच्छा पढ़ा लिखा व्यक्ति होगा या पढ़ने में विश्वास होगा तो वो डेफिनेटली बुक को पसंद करेगा। आप जिसके पास जाते हो, जिस अपने दोस्त को किसी को भी गिफ्ट दे रहे हो, तो उससे पहले ये सोचिए कि वो किस लाइन में बढ़ना चाहता है, तो उसको उसी के अकॉर्डिंग, उसी के माहौल के अकॉर्डिंग उसको बुक या नोवेल गिफ्ट करो। और जब वो उस नोवेल को, उस बुक को पढ़ेगा तो पढ़ने के बाद डेफिनेटली उसके अंदर निखार आएगा, तो वो आपको हमेशा याद रखेगा कि this was the amazing gift for my friend. So इसलिए आपको ये गिफ्ट देना चाहिए। ये था थर्ड नंबर पे। तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं टू नंबर पे। अब टू नंबर पे मैंने रखा है दोस्तों एक स्मॉल ट्री विद पोट। यदि पॉसिबल हो किसी आसपास में कहीं जाना हो, थोड़ा नज़दीक में कहीं जाना हो, तो उसको विद पोट मतलब गमले में कोई छोटा ट्री आप उसको गिफ्ट कर सकते हो। दोस्तों मैं देखता हूँ कई बार आ, वो बड़े वाले ट्री होते हैं ना, बड़े वाले ट्री गिफ्ट कर देते हैं और किसी के घर में जगह नहीं है लगाने के लिए, वो क्या है फिर वो पड़े रहते हैं, बेकार रहते हैं। लेकिन मैं मानता हूँ यदि आप किसी को गमले में प्रॉपरली लगा करके किसी को कोई गिफ्ट देते हो, उसके पास जगह भी नहीं होगी ना तो भी वो छत पर रख लेगा उसको और छत पर रख करके उसकी अच्छे से केयर करेगा। तो इससे दोस्तों एक तो वो गिफ्ट रहेगा, एक दूसरा वो एनवायरमेंटल भी सही रहता है, तो इसलिए उसमें, और तीसरा उसके अंदर डेकोरेशन भी रहती है, या आप डेकोरेटिव दे सकते हो या फ्रूटफुल दे सकते हो। फ्रूटफुल तो इतना पॉसिबल नहीं है, लेकिन डेकोरेटिव दो तो वो बेनिफिशियल रहेगा और बहुत ही अच्छा मेमोरेबल भी रहेगा। तो इसको मैं देता हूं टू रेटिंग। और अब हम बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट रेटिंग। फर्स्ट रेटिंग पे मैं देता हूं दोस्तों हेलमेट को। आप किसी की शादी में, किसी के बर्थडे पार्टी में, कहीं पे भी जाते हो तो उसको एक हेलमेट गिफ्ट करें, क्योंकि आज के ज़माने में दोस्तों इतना फैशनेबल ईरा है, इतना फैशनेबल युग है, हेलमेट लगाना लोग पसंद नहीं करते। हेलमेट नहीं हो तो वो विदाउट हेलमेट बाइक स्कूटी ऐसे चलाते हैं, फिर वो एक्सीडेंट हो जाते हैं और फिर उनको समझ आता है कि what is the value of the helmet. तो यदि आप किसी को गिफ्ट दे रहे हो तो मैं टॉप रेटिंग पे कहता हूं कि हेलमेट गिफ्ट करो। इससे आप हेलमेट गिफ्ट नहीं कर रहे हो, उसको आप जीवन दान गिफ्ट कर रहे हो। जब उसके साथ कोई अनहोनी ऐसी कोई घटना होती है तब उसको उसकी वैल्यू समझ में आती है। मैं भगवान से या मैं आप जिस भी देवता को, जिस भी गॉड को, जिसको भी मानते हो, मैं उससे ये दुआ करूंगा कि आपके साथ ऐसा कभी ना हो, लेकिन ऐसा हो जाए तो आपको उस हेलमेट की वैल्यू समझ में भी आएगी। सो दोस्तों आ, मेरी ये इस वीडियो में दरख्वास्त भी है कि आप चाहे बाइक चलाएं, स्कूटी चलाएं, जिसके ऊपर हेलमेट पहनना अनिवार्य है, मैंडेटरी है, उसके ऊपर हेलमेट पहन के जरूर चलाएं। तो ये था मेरे आ, मेरी तरफ से टॉप गिफ्ट जो कि मैं अपने फ्रेंड्स को या अपने दोस्तों को भी देता हूं। मैं भी इन टॉप सिक्स में से ही देता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई और आपको इन टॉप सिक्स गिफ्ट में से कौन सा गिफ्ट सबसे अच्छा लगा वो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में या किसी अदर वीडियो में। तब तक के लिए be happy, keep smiling, take care.